अस्सलाम टू एवरीवन। आज हम स्टार्ट करते हैं Basic medical term series का Part-5, यानी कि हमारी Basic medical term series का ये फिफ्थ वीडियो है। हर वीडियो के अंदर हमने क्या किया है, 10 Basic medical terms को क्या किया, स्टडी किया। इससे क्या होगा, हमारी बेसिक्स अबाउट मेडिकल काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग होती जाएंगी आहिस्ता आहिस्ता। तो अगर आप ये फर्स्ट वीडियो देख रहे हैं तो पहले की 4 videos यानी कि 4 पार्ट्स इस मेडिकल सीरीज़ के, उसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल होंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़ को। फर्स्ट ऑफ ऑल हम उनके नेम्स को मेंशन कर लेते हैं जो भी टर्म्स हमने आज डिस्कस करनी है। ये है हमारी आज की टर्म्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास जो टर्म आती है होती है एमिया। What is meant by emia, यानी कि एमिया किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, इसका मतलब क्या होता है। एमिया का वर्ड मेडिकल में ब्लड के लिए यूज़ किया जाता है। हम ऑलरेडी एक वर्ड जो है वो कर चुके हैं ब्लड से रिलेटेड, वो कौन सा था हमारे पास, हीमो था। अब ये सेकंड है जो कि एमिया है। इसके एग्जांपल्स अगर हम देखें तो हमारे पास अनीमिया, एनीमिया एग्जाम्पल। ए का वर्ड मेडिकल में जहाँ भी आता है उसका मतलब होता है ए या एन मतलब विदाउट, और ईमिया आ गया ब्लड। तो इस टर्म से शो हो रहा है ये ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर क्या होगा, हमारी बॉडी के अंदर ब्लड्स की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, ब्लड क्या हो जाएगा, लेक ऑफ ब्लड। ये हो गई हमारे पास एमिया। सेकेंड आती है हमारे पास एक्टोमी। एक्टोमी जो है उसका मतलब होता है रिमूवल ऑफ, यानी कि जिस भी वर्ड के साथ या जिस टर्म के साथ ये अटैच होगा मतलब उस चीज़ की रिमूवल। फॉर एग्जांपल हमारे पास आ जाता है अपेंडिक एक्टोमी। अपेंडिक एक्टोमी ये हमारे पास एक टर्म है, ये हमारे पास एक है। अपेंडिक्स मतलब क्या होता है, अपेंडिक्स, अपेंडिक्स हमारी बॉडी में एक पार्ट है, और एक्टोमी जो है ये हमारे पास टर्म आ जाती है जिसका मतलब होता है रिमूवल ऑफ, यानी कि जब बॉडी में से अपेंडिक्स को रिमूव करवाते हैं तो उसके लिए जो टर्म यूज़ की जाती है अपेंडिक एक्टोमी। समझ आ गई कि एक्टोमी रिमूवल ऑफ किस तरह है, ठीक है, गॉट it. अब थर्ड हमारे पास आता है मेगाली। मेगाली जो होता है इसका मतलब होता है अबनॉर्मल इनलार्जमेंट। एक तो हमारी ग्रोथ के साथ साथ जो है हमारी बॉडी ग्रो करती है, लार्ज होती है। एक होता है अबनॉर्मल यानी पैथोलॉजिकल कंडीशंस में हमारी बॉडी के किसी भी पार्ट का एक्स्ट्रा इनलार्जमेंट अबनॉर्मली होना तो उसको मेगाली बोला जाता है। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो आती है इसमें वो आ जाती है हमारे पास कार्डियोमेगाली।
बहुत ही ले मैन लैंग्वेज में अगर हम बात करें तो हमने अक्सर सुना होगा कि दिल बढ़ जाना, मतलब यही होता है। उसमें मेडिकल में उसके लिए वर्ड यूज़ होता है कार्डियो मेगाली, यानी कि हार्ट का साइज़ इंक्रीज़ करने लग जाता है। अब नॉर्मल इनलार्जमेंट होती है किसकी, हार्ट की, क्योंकि कार्डियो जो है हम डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस videos में, कार्डियो जो होती है वो हार्ट के लिए टर्म यूज़ की जाती है और मेगाली जो है वो अब नॉर्मल इनलार्जमेंट हो गई। तो हार्ट की abnormal enlargement that is cardiomegaly. Fourth पे आ जाते हैं, हमारे पास आती है ओलोगी। ओलोगी क्या होता है? ओलोगी का मतलब होता है स्टडी, यानी कि जिस भी एंड टर्म के एंड पे ये वर्ड यूज़ होगा ओलोजी या ओलोगी, तो हम उसको स्टडी के लिए मतलब यूज़ करें। फॉर एग्जांपल पैथोलॉजी, पैथोलॉजी यानी कि study of diseases, cardiology study of heart और उससे रिलेटेड डिजीजेज, हेपेटोलॉजी यानी कि लीवर, हेपा जो होता है वो लीवर के लिए यूज़ किया जाता है, यानी कि लीवर की कंप्लीट स्टडी इसके अंदर की जाएगी। अंडरस्टैंड? ये हो गया ओलोजी। एक हमारे पास होता है ओमा, वर्ड ओमा। ओमा का मतलब होता है लंप, मैस या ट्यूमर, मतलब इस टाइप के मीनिंग होता है। यानी कि ओमा की टर्म यूज करते हैं लंप, मैस या ट्यूमर, कोई भी मैस इकट्ठा हो जाना, कोई लंप सा बन जाना, ट्यूमर बन जाना, उसको कहते हैं ओमा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम इसमें लें तो हमारे पास आती है हीमाटोमा। हीमाटोमा तो ओमा ये आ गया हमारे पास, और हीमोटोमा मतलब हेमरेज की वजह से, हेमरेज की वजह से ट्यूमर बन जाना, मैस के इकट्ठा हो जाना या लम्प बन जाना। अब हेमरेज क्या होता है, क्या उसमें किस तरह से ये होता है, हमारे पास क्या होता है जब भी हेमरेज होता है उसमें क्या होता है, हमारी ब्लीडिंग जो है वो रुक जाती है, हमारा ब्लड फ्लो जो है वेन्स में से वो रुक जाएगा, फिर आहिस्ता थोड़ी देर बाद ब्लड क्लॉटिंग होने लग जाएगी और वो लम्प मैस सा बन जाएगा और उसको हम बोलेंगे हीमाटोमा। अंडरस्टैंड? अब हमारे पास नेक्स्ट टर्म आती है ओस्टोमी। ओस्टोमी का मतलब होता है हमारे पास यानी कि आर्टिफिशियल ओपनिंग। क्या मतलब होता है आर्टिफिशियल ओपनिंग? यानी कि किसी भी ऑर्गन में, ऑर्गन या हमारी बॉडी के किसी भी पार्ट की जब हम ओपनिंग करते हैं आर्टिफिशियली बाहर से, सर्जरी के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है, तो उसको हम बोलते हैं ओस्टोमी। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे ले लेते हैं ट्रैकियोस्टोमी, इसकी हम एग्जाम्पल ले लेते हैं ट्रैकियोस्टोमी। ट्रैकियो मतलब ट्रेकिया, जो हमारा विंड, विंड पाइप भी बोलते हैं हम इसे, और ऑस्टोमी मतलब आर्टिफिशियल ओपनिंग, यानी कि जब हमारे ट्रेकिया यानी कि जो हमारा नेक वाला रीजन होता है, you can see in this picture, तो उसको जब उसकी ओपनिंग हम करते हैं हमारे ट्रेकिया के रीजन की, तो उसको उसके लिए जो हम टर्म जो है मेडिकल में एक प्रॉपर टर्म जो यूज़ की जाती है सर्जरी के लिए, वो उसको हम कहते हैं ट्रैकियोस्टोमी।
उसी से रिलेटेड एक टर्म है ओटोमी। ये भी सर्जरी की सेकेंड हम कह सकते हैं अनदर सर्जिकल टर्म है। इसका मतलब होता है कट इनटू या इंसीजन इनटू, कट इनटू या इंसीजन इनटू। तो ये जो है इसका मत, ये भी ओटोमी जो है ये सर्जरी के लिए यूज़ की। इसकी में हम एग्जांपल लेते हैं लपैरोटोमी की। लपैरो हम ऑलरेडी डिस्कस किए कर चुके हैं, वो हमारे एब्डोमेन के लिए यूज़ किया जाता है। तो मतलब जब एब्डोमेन की ओपनिंग होती है और कट किया जाता है हमारे एब्डोमेन वाले पार्ट को, फिर हमारी पेरिटोनियम लाइनिंग वगैरह तक पहुंचा जाता है, जिस पेरिटोनियम भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि what is peritoneum previous videos में, उनका लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल होगा, तो उनको देखना भी बहुत ज़रूरी है ताकि आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं बिल्ड हो सकें। तो हम स्टार्ट करते हैं यहीं से कि एब्डोमेन वाले रीजन में जो हमारी पेरिटोनियल कैविटी होती है उसको स्टडी करना है, उसको देखना। तो फिर जब हमारे एब्डोमेन वाले रीजन की ओपनिंग की जाती है, उसको कट किया जाता है, तो उसके लिए जो टर्म यूज़ करती है दैट इज़ लपैरोटॉमी। अंडरस्टैंड ये थी। इसके अलावा एक और टर्म है, बहुत ही ये जो है वो इजी सी टर्म है, उसको भी हम आज ही डिस्कस कर लेते हैं, दैट इज़ एमेसिस। एमेसिस, एमेसिस का मतलब होता है वॉमिट। जब हमें वॉमिटिंग की सिचुएशन हो रही होती है, यानी कि हमें वॉमिटिंग की सेंसेशंस आ रही होती हैं, तो उस स्टेट में ये होता है एमेसिस। फॉर एग्जांपल हम इसमें ले लेते हैं, हमारे पास एमेटिक यानी कि वॉमिटिंग की सेंसेशन वाली कंडीशंस को हम बोल रहे थे एमेटिक। एमेसिस से रिलेटेड है एमेटिक। और एंटी एमेटिक हमारे पास कुछ ड्रग्स होते हैं कि मतलब जब हमें वॉमिटिंग की सेंसेशन आ रही होती है या हमें वॉमिटिंग की कंडीशन होती है तो उस केस में हम कुछ टैबलेट्स, कुछ एंटीबायोटिक्स से कुछ भी लेते हैं, तो जो उसके अगेंस्ट, एंटी का मतलब ही यही होता है अगेंस्ट, तो एंटी एमेटिक यानी कि वॉमिटिंग की सेंसेशन को रोकने के लिए फिर हम कुछ लेते हैं तो उसको हम कहेंगे एंटी एमेटिक। तो ये वर्ड जो है वो एमसीज, एमेटिक या एंटी एमेटिक, ये वॉमिटिंग से रिलेटेड है। ये मतलब अगेंस्ट वॉमिटिंग हो गया और ये वॉमिटिंग वाली सिचुएशन हो गई। सो दैट इज़ इट। ये थी हमारी आज की टर्म्स। इसी तरह हम हर वीडियो में भी नेक्स्ट जो है अपनी बेसिक कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने की कोशिश करते रहेंगे और हमारी बेसिक्स जो है इंशाल्लाह जो है वो स्ट्रॉन्ग होती जाएंगी। तो आज के लिए था, ओके, अल्लाह हाफिज़।